दिर चिल्ड्रेन मैं दुरा संदाज स्वागत करता हूं आप सभी का बच्चों हम लोग क्लास फाइव का मैथ सॉल्फ कर रहे थे और एक्सरसाइज वन में कई क्वेश्चन हम लोग सॉल्फ कर चुके हैं और कुछ क्वेश्चन बाकी रह गया है आज हम लोग जो में है तो लास्ट फाइव क्वेश्चन हम लोग के पास है तो इसको हम लोग सॉल्फ करते हैं पहले इसको परते हैं यह क्या बतला रहा है पुनम बाउट 12 मिटर 40 सेंटी मेटर रीबन एंड डिस्टिबियूटेड इट इक्वाली अमोंग 4 गर्ल्स बतला रहा है कि पुनम जो है वो 12 मिटर और 4 सेंटी मेटर एक रीबन एक फिता करिती है और 4 लड़कियों में उसको बराबर बार देती है तो सभी लड़कियों को कितना कितना रीबन उन लोग को मिलता है तो 12 मिटर और 40 सेंटी मेटर तो 12.40 हम लिख सकते हैं तो इसको हम इस तरह से लिख सकते है 12 meter 40 centimeter equal to 12.40 meter इस तरह से लिखते हैं और चार लड़कों में बराबर बाटना है इसका मतलब है कि हम लोग डिवाइड करेंगे तो हम लोग इसको डिवाइड कर देते हैं चार गर्स दिया हुआ है तो चार से इसको डिवाइड कर देते हैं 4 से तो यह 4 को 12.40 इससे डिवाइड कर देते हैं 4 3 जा 12 हो गया यह कट गया यह कट गया और यहां पर 4 आ गया नीचे तो यहां पर आ जाएगा और 4 1 जा 4 वन बार में 4 यह कटम हो गया 0 यहां पर आया और जब कोई भी नंबर उपर से नीचे जब उतरता है और डिवाइड नहीं जाता है तो फिर यहां पर जी रो आ जाता है यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है जो डिवाइड में अक्सर बच्चे नहीं भी सिख पाते हैं जल्दी तो यहां पर हो जाएगा 3 मीटर 10 सेंटीमीटर इतना परतेक गर्ल्स को जो है इतना लंबार इबन उनलोग को पराप्त होगा यह एंसर हो जाएगा यह कंप्लेट हुए है अब नेक्स्ट कुश्चन देखते हैं इसमें क्या बतला रहा है इसके नीचे जो पूछा गया है उसका आंसर देना है तो इतना समय के बाद कितना बजेगा यह पूछा जा रहा है तो अभी बज रहा है तो फिप्टेन और टू आवर थर्टी मिनट इसके बाद कितना टाइम होगा इसको अब लोग इसे प्लस कर देते हैं यहां पर एक पिक्चर दिया हुआ है तो पिक्चर में दिखला देता हूं यह देखिए यह पिक्चर दिया हुआ है घड़ी का यहां पर दो बज कर पंदर मेंट हो रहा है तो इसे के हिसाब से हम लोगों टाइम बतलाना है इसे प्लस कर देंगा हम लोग यह टूफिप्टिन टाइम हो रहा है और इतना बढ़ जाएगा तू थर्टी प्लस हो गया तो फाइब और यह फॉर तो इतना प्यम हो जाएगा यह मतलब दो बज रहा है दो पार हो रहा है तो फिर चार बच कर 45 मिनट 445 तो यह संधिया हो जाएगा फिर भी यह पीम का लाता है यह पीम यह और यह नाइन आवर के बाद कितना होगा नाइन आवर 45 मिनट्स तो इसमें जो दिया हो है उसको प्लस कर देते हैं यह यह टू फिप्टिन और यहां पे हो गया और नाइन जीरो और यहां पे 415 और 16 यह गया 292 11 11 11 बचकर 60 मिनट होगा इसका मतलब है कि 1160 60 मिनट नहीं होता है 60 जब होगा तो यहां पे एक आवर बढ़ जाएगा तो वन आवर बढ़ जागा तो यह 11 12 हो जागा 12 हो जीरो इसके मतलब हो जागा एम मिड़नाइट हो जागा मिड़नाइट अब इसके दग आगे देखते हैं यह कुश्चन नमर बी में उसी तरह का दिया हुआ है अभी जो इसमें बतला रहा था कि इसके बाद कितना होगा अभी इसके पहले बतला रहा वाट टाइम वाज टीट भीपोर कि इतना समय पहले कितना बज़ेगा तो तो अब इसमें क्या करने में लोगो मैनस कर देना तो मैनस करने के लिए इसमें माइनस जो है वह मैनस हो कर नहीं तो इसको क्या करना है ये 215 हो रहा है तो 215 है इक्वैल टू 14 15 15 इतने होगा इतना समय होगा 24-hour clock जो चलता है उसके हिसाब से तो इसमें समय माइनस कर देते हैं 14 15 क्या हो जाएगा 330 अब यह हो जाएगा यहां पर प्लस है यहां पर माइनस हो जाएगा तो माइनस करने के लिए से मैं क्या करेंगे यहां से एक के लिलें और के लीने से स्क्या होगा यहां पर 60 आंटेரिये 50 60,70 और 75 यहां पर हो जाएगा 75 और यहां पर हो जाएगा यह फूर्तिं के जगए 13 हो जाए गा यह थे तर्तिं तो फाइब में से जीरो Cyber I horiast सेवन में से 3, 4, यहां पे 13 में से 3, 10, यह हो जाएगा 10, तो यहां PM हो रहा था, और पहले बोल रहा है, जिसका मतलब है कि, 12 बारव जैसे निचे आ जाता है, तो यह AM में चेंज हो जाता है, तो यह हो जाएगा AM, यह कम्प्रिट हो गया, अब यहां पे जो है, 1 hour 50 minutes पहले कित 2, 15, तो इसमें को मैनस करना है, 1, 15, 15, यह हो गया, इसमें क्या हो जाएगा, यहां से केरी लेते हैं, और यह 15 पहले से है, तो यहां भी 75 हो जाएगा, 75 में 50 चला गया, तो 5 यहां पे और 7 में 5, 2, और यहां पे तो 1 बची गया, तो 1 में 1, 0, 0 का मतलब हो जाएगा, 12, तो यह 12 हो गया, और 25, 25, इसका मतलब है कि 12 बच कर 25 मिनट, तो यह PM में ही होगा, क्योंकि 12 का उधर जाएगा तो AM, और 12 के धर रहेगा तो PM, 12 पर रहेगा तो मिड़े होगा, यह फिर रात र है, तो यहाँ पर हम, PM लिखेंगे, यह फिर इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर छिली कि है 14, 14, 15, तो यहाँ पर 150, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस, और यहाँ पर, यह हो गया, इसको केनी लेँ लेंगे, यहाँ 75 हो गया, और यहां पे हो गया 13 तो 75 में 50 माइनस हो का 5752 और यह 13 12 इस तरह से भी ट्विल आ गया तो यहां पे लिखेंगे पीम और यह हो गया एंसर यह भी एंसर हो गया कंप्रेट हो गया अब लोग नेक्स्ट कुस्टन में आते हैं कुस्टन नमर 23 ओटर दा परिमेटर्स आप सेप ए एन सेप बी तो यहां पे पिक्चर दिया हुआ है आप उसके हिसाब से बतला सकते हैं सेप ए और सेप बी तो यहां पे यूनिट्स लिखा हुआ है जब ए एक इतना है कि यहां पे यूनिट्स तो इसका अंसर बहुत आसान है अब देखे यहां पिक्चर में यहां पे आप देखे एक जो पिक्चर दिया हुआ है सेप ए शेप बी तो यहां जितने घर है है आप समझे कि उतने यूनिट है तो आप गिन लिजे 123 और 1234 पॉर त्रीज अट्वेल हो गया तो यहां पर फस्ट में सेप ए में 12 हो जागा और यहां पर है तो फास्ट में 12 हो गया और सकेड में 14 हो गया तो इतने गार उतने अंसर हो गया तो बस हुसमें हम असेप अमें 12 खेख देना है सेप ए में 12 तो कि यहां पेस तो वह लिए और सेप 17 फटिन है यह एकम्रेट हो गया question number 24 यहां पर देखते हैं क्या बोल रहा है study the patterns and write next three numbers question number 14 में बोल रहा है study the patterns and write next three terms यह जो है pattern जो दिया हुआ है इसको study करना है और इसको यह जिस हिसाब से चल रहा है उसी हिसाब से अगला तीन टर्म लिखना है तीन नंबर और आगे लिखना है तो फर्स्ट में देखते हैं लोग 3 6 3 2 6 6 3 6 6 3 6 2 जा टूल मतलब डवल होते जा रहा है तो 24 तुजा 48 हो जागा 24 तुजा 48 48 अब इसको जो है इसको 48 तुजा तो 48 पूजा इसको हम यहां पर रफ कर सकते हैं 48 को पूसे मुल्टिप्लाइ कर देते हैं एट तुजा 16 हो गया वन बचिया फोटुजा एट एट और वन नाइन हो या 96 कर दिया 96 और इसको फिर हम लोग रफ कर सकते हैं 96 तूजा 6 तूजा 121 बचिया नाइन पूजा 18 और 19 192 192 192 यह होगे कम्पेट अब यहां 258 11 मतलब यह यहां 3 प्लस हो रहा है 3 2 3 5 5 3 8 8 11 हो गया और 11 और 3 12 14 12 13 14 तो यह 14 हो गया और यहां से 3 लेंगे तो 4 37 17 हो या और 7 Brady टेन हो गया तो इसका मतलब 20 हो गया और यहां पे 1827 तौहर शुठ यहां पर थोड़ा सा मुश्किल है जिसको क्या किया गया है यहां और का क्यों लिया गया है और ट्री का है यांपे और 4 को फोर के लिखुला ग्यां पोट्रोलजा नियु सीक्स्टेट फोरग डां पोर लिए असे फ़ाइब कटे भाइब यूग निद ट्रां कोई अख्युल यह स्का यूद होगा सिप्सक्स का यूडोज यह करते हैं 25 फाइब जा फाइब फाइब जा फाइब जा 25 वोग या टू बची या 5 जा 10 और 2 12 125 तो यहां पर आ जागा 125 और 66 36 हो गया 36 इंटो 6 यह हो गया 66 36 और 3 बची या 6 3 जा 18 19 2021 21 तो यह 216 तू 16 749 49 7 जा 9 7 जा 63 6 बची या 7 4 जा 28 28 और 6 20 यह 30 हो गया और 4 34 हो गया 34 यह हो गया complete 343 यह हो गया complete हो गया क्वेशन नमर्ट 25 में हम लोग देखते हैं इसको पढ़के स्टोडी दर जोइनिंग ग्राफ and answer the following question यहां जो ग्राफ दिया हुआ है बुक में दिया हुआ है तो मैं आप लोग को दिखा देता हूं उसके हिसाब से जो पर दर्ज दिस ग्राफ सो यह ग्राफ क्या चीज दिखला रहा है तो इसके बारे में लिखना है तो यहां पर दिखा रहा है इस्टूडेंट्स के फेवरेट गेम जो है उसके बारे में दिखा रहा है तो लोग लिखे देते हैं इसको इस ग्राफ तो इस वेवरेट में यू होगा एफ ए भी ओ यू ओ यू और आइड फेवरेट जैंप क्यों ओफस्टूडेंट्स यह इसके बाद हमेनी श्टूडेंट्स फ्ले बिदेमिंटन तो बइडिमिंटन तकितने स्वेंट खेलते हैं इसलिए में बतला रहा है बेड में इंट सेवन स्टूडेंट्स खेलते हैं तो हमने यहाँ जांए यहाँ ये इसका एसका इंसर में सेवन क्लिक्सींट सेवन स्टूडेंट्स होगा वाट इटढ मौस्ट पोपोलर ड्यम इसको तो आप लोग आंमें स्कूल already कुछ रहा है कि कितने इस्टूद्स यहां पे खेल में जो भाग लिए हैं कितने सुरेट का सर्वेचन हुआ है सरवेट सुरेट कितने इस्टूद इस बतलाना होगा तो यहां पर फॉटबॉल में आपका पास इस्टूडेंट है six plus हो गया और वोलीबॉल में एट हो गया प्लस उसके बाद किरकेट में 10 हो गया प्लस बेडमेंटन में 7 और टेबल टेनिस में 7 तो टोटल इस टूडेंट यहां पे इतने हैं तो यह जितना होगा वह अंसर हो जाएगा तो यहां पर यह 14 हो गया शिक्सेट 14 14 14 और टेन अर्ट 24 हो गया 24 और 7 हो गया 6 30 और 131 हो गया और 7 38 हो गया मतलब 38 स्टूडेंट सर्वेड है इस टूडेंट और यह इसका अंसर हो जाएगा यह complete हो गया यहां पर तो यह exercise भी यहां पर समापत हो जाता है अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी help मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी पर करके और वीडियो पाने के लिए हमारे चै छो समयद और भी येघुर। तया मुल्ण कि अच्ता हम गया तया मुल्ण नेक्ष बाइबस तया हम जुक्ते ह्